एक ऐसे प्रशां के अपर नियुक्ष करें फिर्थ आप सहर पेट नमा भारतिक पॉझ का जो सेमयल एट सर्थ है इसको हम पढ़ेंगे अंती दो, ठीक है ठीक है ठीक है झी बड़ी लास्ट पीडियों हम पने अंती दोर प्लेक पढ़ाता वॉरा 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 इसमें आये तो तो बेटा ग्रांगी सुनना और समजिना पहला विशुद आरभ हुआ राजिती उतार पर थी इसका काइन्था कांग्रेश का लखा पथित गरम दल और नरम दल में विभाजन कांग्रेश से इसके दो दल थे नरम और गरम विभाजन अगर दिखाल में लाक्ति किये गए नियम और परतिबंद विभाजन और यूद में जो नियम लाग्ट के गए तो पर्तिवन इन पर रोग लगाए थी उनका है विश्व यूद स्माफ्त हुआ और शान्ती के परिणाम सब्रूप देश में रहत और प्रगति के बजाए और पुम्नती के बजाए क्या हुआ दमनकारी कानौन और पंजाब में मार्शलोला को हुआ जन्ता में अपमान की कड़वाहट और प्रोध कावेश भर गया जो जन्ता की उसमें कड़वाहट भर गई थी ऐसे समय में जब उमारे देश की पुरुष को लगाता कुचला जा रहा तो शोशद की लगाता नेुटा कृतिया से हमारी गड़ी बढ रहे थी कि वह बाट बार हम पर अध्यक्तर कर रहे थे तो उमारे जैस में क्या हो लेर थी गड़ी बढ रहे थी और हमारी जेमन शक्तिशिन हो रही थी चो हमारी जीनने की शक्तिती को कम हो रही थी किसान वर दपूऔर भारतिय था किसान वर कैसा था दपूप बत जा रातर ती जो फिकलब उनी बत ये किसी को भी नहीं जो कार्थामां में काम करते थे वर्कर्जोत्रे उनकी स्कीती भी अच्छी नहीं थी मद्यवर्ग और पुद्यजीवी लोग जो इसे सर्व रासी अंदिकार में अगासी को सकते थे वे खुद इस व्याफिक दासी में डूपे हुए थे पुद्यजीवी लोग बंद्यवर्ग और पुद्यजीवी मतलब जो अडेलिक है वर्ग था जो बड़ा लिखा वर्ग था उसमें मतलब अंदकार में उसकी दिपक का काम सोच रहे थे कि हमें उजालना देंगे लेकिन हो फुद इस उदासी में रूपे हुए थे और तब गा कि जोगे की तरह के चाहां कर लोपे हैं इसने चाहां के लोपे ज़ूके की ituationप्र 576a की कि यौद cooler ये उपर से अंतरों विस फीर ये भारतार को सेudव ऐसाने की मुख पर से ही खूद कर आगे थे जो हमारे महारत के करोणों की जो आबादी थी उसमें से ही एक इंसान दिकर कर आदा था जिसका नाफ़ा मामा गांदी वे उन्हीं की भाषा बोलते थे और लगाता रून की सोचनी स्थिती की ओर ध्रान आकरशिप करते थे उन्होंने हमसे कहा कि मज़़ूरों और किसानों की पीट से उतर जाओ तुम सब जो उनके सोचन के सहारे जिंदा हो उस व्यरस्ता के समाप कर दो और इस गरिपी और दुगती की जैड़ी है वो कहएरे हैं कि जो तुम गरीपों का किसानों का दुख स्योशन कर रहे हो वो चोड़ दो और यही कारण गरीपी का कारण बताया साहनोंने उन्होंने जो कुछ कहा हमने उन्हें से जारतार बातों पर आंशित हुख में मानना और कभी-कभी विंपुल नहीं माना जो कानी जी कहते थे तो कह रहे है ने कि हमने इनकी बातों को कभी-कभी मांना या कभी नहीं माना । लेकिन न की रखते निकी शिक्राय जो आधार था वो शिक्राय का जो कहना चाहते थी निर्वेता और सत्य को निर्वेता और सत्य और इंसे जुड़ा हुआ कर अभ्य हमेशा समाने जन्ता की खुशाली पर नजर रखते थे खुशाली मतलब कि ये खुश रहे लेकिं बृतिक्स शाशन के आदि इन सबसे प्रबल ऐसास था भैट जन्ता में क्या था भैट इसका ब्रिटिस शाशन का व्याएता व्यापत दम्तार इनम बोट घै सेंदा गार्ड पुलिस का जूक चारोतार फैले इसकर्दि इक थिलाखी गांधी की शांत गंधी की शांत इंतुद्र आवाज की दरों मर्ष गांदी जी समझाते थे किसामों को मजदूरों को यूगों को मिल हर वर के लोगों को समझाते थे कि जो ये तुम्हारे तर तो डर है तुम डरो मद किसे रो मद बिटे शासन से डरो मद अगरिजों से डरो मद इस तरह लोगों की उपरसे द्रैका काला लबात खूढ गय था ली वो दीरे तीरे डर्डा लोगों ने खोड़ दिया था पूरी तरह तो नहीं पराश्य जनक मात्रा में, पूरी तरह तो लोगों ने डरना नहीं छोड़ा लिए है, खैरामी की मात्रा में लोगों ने डरना छोड़ दिया था, क्योंकि द्रैका जूट से नस्दी का संब्द होता है, जो डरते हैं तो किससे संब्द होता है, जूट स परिबरतर था उसके बाद बैठा हमारा आगे है कि गांडी नी भारत में करोडों को individual मात्रा में प्रभावि कर बारत की जबता करोडों में में गांडी ने सली को अलग अलग उसमें प्रभावि किया उस लोगों नियुक्ति पूरी बनास थी पदल दिया बनास बदला बैसने पूरी जी हैं उसके के याchos के लेकि शलिए जान फ़र्फण हम दगा जैसा की सोदे जेए पर गांधी ने को समझाए लेकिल्गी काण्धी के ऐतर्रीं लोग परभाव खतम हो गया अलग अलग लोगों में पढ़ते करी आएंगी अलग अलग भी और हर आदमी के पास इस सवाल का अलग अलग जबा था देखो हमारे संसार में करोड़ों लोग है जो सबी सोचने समझने की शम्ता अलग अलग होती है किसी ने कुछ कहा और किसी ने कुछ कहा तो हमारा से इस को इंपरता है रिटा लोग गांदी जी के ने दिल्टाव में कांड़े सकती है गांदी जी ने पहली बार कांड़ेस के संगठन में परवेश किया और तत्काल उसके सिर्णान में तुटी तरह परिवरतर लाग दिया किसके संगठन में परवेश किया कांड़ेस के संगठन में परवेश किया उन्हों ने उस लोग तांत्री और लोग संगठन बनाया किसानों ने और अपनी दूप से लगा।द जिसमें मद्रमय के लोग संध्या में चितरे हुए थे विछे जोर का फीटन रूब लेकिन अपनी व्यक्तिकत रासियत में अलग से संगठी द्रूप में नहीं बनाएं व्यक्तिकत रूप से संगठी में सांवित हो गए थे उसके बाद अब विदेशी शांशन को चिनौती देने और उसका हुकावला करने की सप्रियाता तो की ही अपनी खुद की सामाजिक गुराईयों के लुद लड़ने की सग्रेता भी थी कांग्रेस के मुख्या अधार थे रास्टिय एकता जिसमें अलग संख्यतों की संख्या समश्या उनको हल करना और दली जातियों उपर उठाने के साथ चुआ चात के अभी शात को खतम करना था जो गांग्रेस ने उनका मुख्या अधार था एक तो चुछ चुआ छात है जैसे अम्हीरी गरेटी छोटी जाती नीचे जाती इन सबके इस चुआ छात को खतम करना था और क्या था जो छोटी गले जातीया थी उनको ऊपर उठाना था गांदी ने अम्रेवे शाषिन की बुनियार्दों पर चोड़ थे उन्होंने कहां की खिताब चोड़ देने चाहिए खीक है और गांदेश के पुराने नेता जो एक अलग और ज्यादा विश्क की प्रभणा में पहे थे इन नए तोर तरीकों पासानी से नहीं अपना सके थे और आम जन्ता की सुठान से उन्हें परिशानी कुई लेकिन जो हवा पूरे देश में बढ़ी इन लोगों में भी उनका नशाख फुसदूर तक बर गया था किसमें जो कांग्रेस के पुराने नेता थे पहले को ये चीज अच्छी नहीं ही लगी लेकिन जब पूरे देश में फैर के थी तो उनको भी दिन भी अच्छी लगनी लगी थी उन्होंने हमें गामों की ओर बेज़ा और करम की नए संधेस को ले जाने वाले अनकीना दुटों की गती विदियों से दिहात में छेल पैल मच गए हमें गाम की ओर बेज़ा गया रहा हम लोगों का अपर अधाव कुसरे रंका था हमने पहली बार ग्रामी को उसकी कच्छी जोपड़ियों में भूब की उस चाया के साथ जो हमेशा उसका पिछा करती है चिप्ते देखा हमने इन यात्राओं से भारतिया थ्वरस्ता की बारह में उस तक और बाशनों की खुला में अधिकर जाना जब उनको गाउं की और धखेला गया गाउं की और जाने के लिए लिए आ गया तो हमने देखा कि इसमा पर कितनी ज्यादा भूमरी है जो भूब की जो परच्छाई है जो उनको तिन राथ सताती है तो इसमें जैविती कह रहे हैं कि वह चीज़ अपने कप्रे की किताबों में पड़े थी वाष्णों में देखिती सुनी थी देखिन उससे अधिक अंगाउं में का हुआ जिदों गाउं में गड़ आर्तिक सामाथी को दूसरे मामलों में गांदी जी के विचार बहुत सक्त थे उन्होंने इग सबको कांग bitter कोशिश नहीं ऑक कांगरेस पी इन पर मेंग लुक्ट सर्सक्त़ कानुन को नीएं आए इनने में से मअझ ही Myself और प्सकान से शामधानी स mí library च्बड़ें को अपने साथ ले चलना चाने दें इगाली किसके साथ पॉप से के लोगों यह पू horn कुझ उन्हें कि अंभी कि या जोनी कि अचर्व कि ने कि Toril सरह आंजें गया कुछ लोगों का जादन अमेशा मेटोफोन होते हैं और उसके अंदेखी नहीं भीजा सकती। उसके बाद लिखा बारते संस्क्रिटी ने हिंदू है ने इसलाम ने पूरी तरह से कुछ और है। बारते संस्क्रिट ने हिंदू है ने इसलाम है ने पूरी तरह से कुछ और। यह सबका मिला जुला रूप है उन्होंने आगे लिखा है मैं जाता हूँगी मेरे घर के पास सारे देश की संकृति जितनी सवतंत्रता से संभाव हो उतनी सवतंत्रता से खेले वो गहरे कि मेरे गर के पास सारे देश की संत्रिती हो लेकिंग वो को संत्रिती हो जो हमारे देश को अजार कराए उन में से कोई मेरे पैर खाट दे मुझे यह मंझूद नहीं है आदुनी की चारदारम से परभावी दोकर होने कभी अपने जड़ों को नहीं छोड़ा उपने मजबूती से पकड़ा रखा इस तरह सन 1920 में नैशनल काम देश ने और काफी हट तक देश ने इस नए रास्ते को अपनाया और ब्रिटी सरकार के खिलाब गालबार संगर्श किया एक के बाद एक दूसरा समिन्य अवध्या आंदोलन हुआ और उसके कारण बहुत वस उठाने पड़े लेकिन इन सब के मुताबिकों प्रिटी सब उसीबतों को चुपकी खुद आमंत्रित किया गया था इसलिए उनसे शक्ती ही मिली कहने का भी लिए एक दूसरा समिन्य अवध्या आंदोलन होता है और उसके कारण बहुत वी कस्ट उठाने पड़े और इन सब उसीबतों को हमने खुद आमंत्रित किया था इसलिए मुझे शक्ती भी आमको मिली थी जब समिन्य अवध्या अंदोलन जारी नहीं था तब भारत में बिटी सरकारी तंदी से ऐसे योग जारी था उसके बाद विता हमारा थाट पॉइंट है अल्ग संद्रों की समश्या मुस्लिमी मुहम्मद अली जिन्व कि संद्रों झाल का जाथा फार आप संद्रों की अधिकारों के साथातार हमें बठाना था टाकि उन्हें संद्रों के खिलाफ प्रयापसरी बिलचन मिल जटे हैं उसके बाद तिनितल yn कि जाते या दूसरे धेक हुआ जाती है या उनमें अंतर करना कठी होता है जाई है जाए दार्में इभारे स्थाइच नहीं होती है उसकी जाती उसकी जाती और बाशिक थ्रासत नस्थ नहीं होती जो लोग अपना धर्म बदलते जाती बदलते हैं तो सब्सक्राइब बाषिक नहीं होती है प्रन्तु राज्मितिक मामलों में धर्म का स्थाम संपरदायक्ता नहीं रहिए है जो मांसी गुर्प से अपना आधार किसी धार में कपार को बनाता है किन्तु वास्ता में उसकी दिल्चस्पी राज़ितिक शक्ती और अपनी समुदाय को बढ़ावा देना होता है गुज्रे जमाने में कम से कम से धांत में प्रिक्ती सरकार ने भी बारती एकता और अपनतर का समधर किया लेकि उसकी नीटियां हमें सीधी उसकी दिशान में गरे गई जहां इन दौनों काहिए अविश्कार ऐसी कार था अगस 1940 इसी में कांग्रेस ने मजबूर होकर पोशना की कि भारत में प्रिक्ती सरकार की निती जन जिमन में संगर्श और प्रत्रुट का पर्देक्श क्रूप से उपसाती है और बढ़काती है विश्कार ने जिमेदार लोग कुला कुला हमजीय कहने लगे थी शायद की जिन्हें व्यवेस्ता की पक्ष में बारत एक्ता की बही जणानी पड़े इसमें क्या का था उन्नी सो चालीस में कांग्रेस से मजबूर होकर दोशना थी कि विश्की सरकार की मित्ती के एजन जीमन में संगर्दार शोप को पर्तेक्श क्रूप से उपसाती है अंग्रेजों की मित्ती मुस्लिवियं को लिगुदु आस अवाकिये मजबूर को प्रोचसाइद करके उन पर बलतेने की और समबर्दाइक की मत्मानों का कांग्रेस एजन मेतो देने की रही है त्फॉर जिर्ना के दो रास्टों के सिद्धान से कामिस्तान का या भारत के भाजन के उधारना का विगास हुआ लेकिन उससे दो रास्टों की समश्या का गल नहीं हुआँ प्रोकी वे तो पूरे देश में थे खीक है यह लेसन पीटा हमारा कम्प्लीट हो गया है एक बड़ बिटा खुद भी इस लेसन को वेट करना और कुछ समझ में लिया आई को उसे पोचना Thank you